Hello friends, welcome back our YouTube channel. So friends, Uttar Pradesh state medical faculty की फर्स्ट counseling का जो चॉइस फिलिंग का डेट है वो आज आखिरी दिन है। आप सभी को पता होगा, यहाँ पर साफ-साफ मेंशन है कि 10 अक्टूबर तक आपकी जो है चॉइस फिलिंग होगी, ठीक है। और इसके बाद दोस्तों डेट बढ़ाई नहीं जाएगी। अगर आपको लगता है कि डेट बढ़ेगी तो मेरे हिसाब से तो नहीं बढ़ेगी, बिल्कुल नहीं बढ़ेगी, क्योंकि यहाँ पर रजिस्ट्रेशन की डेट 8 अक्टूबर रखी गई थी जो कि नहीं बढ़ाई गई है। उस हिसाब से चॉइस फिलिंग की भी डेट नहीं बढ़ाई जाएगी। आप सभी के मन में एक और डाउट होगा कि हम लोगों ने counseling तो कर ली है, चॉइस को भर लिया है, लॉक कैसे करना है। तो इन्होंने साफ-साफ दे रखा है चॉइस फिलिंग क्लोजिंग डेट, ठीक है। तो आप जो चॉइस भरोगे उसे आप लोग क्लोज कर सकते हो, ठीक है। अभी मैं आपको दिखाऊंगा, यहाँ पर लॉक करने का कोई ऑप्शन नहीं दिया है, ठीक है। और हाँ, जितने भी लोगों ने चॉइस को अभी तक भर रखा है, अगर आपको लगता है कि आपने कम कॉलेज सेलेक्ट किए हैं, ठीक है, या फिर कोई गलत कोर्स सेलेक्ट कर लिया है, तो किस प्रकार से आप सभी लोग फॉर्म को एडिट कर पाओगे और भी ज़्यादा से ज़्यादा चॉइस ऐड कर सकते हो, या फिर कम चॉइस आप ऐड करना चाहते हो तो वो भी कर सकते हो। कैसे करोगे मैं इसी वीडियो में बताने वाला हूँ। तो यहाँ पर आप सभी को लॉगिन के ऑप्शन आ जाना है और यहाँ पर लॉगिन के ऑप्शन पर आएंगे, अपना एप्लीकेशन नंबर, लॉगिन आईडी और पासवर्ड डालना और यहाँ पर कैप्चा, उसके बाद लॉगिन कर देना। चलिए मैं अभी आपको करके दिखाता हूँ। जब दोस्तों आप सभी लोग लॉगिन कर लेंगे तो कुछ इस प्रकार का आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। यहाँ पर रजिस्ट्रेशन देखने को मिलेगा और चॉइस फिलिंग भी देखने को मिलेगा, ठीक है। तो सिंपल सा इसी पर आप सभी को क्लिक कर देना। जैसे आप सब लोग इस पर क्लिक करोगे, ठीक है, वैसे कुछ इस प्रकार आपके सामने यहाँ पर ओपन होके आएगा। आप सभी लोगों को यहाँ पर एप्लीकेशन सीक्वेंस नंबर, ये एक नंबर मिल रहा है। आप इतना समझ लीजिए कि इन्होंने जो counseling की है वो 2769 नंबर पे की है, ठीक है। इस तरीके से सभी को सीक्वेंस नंबर मिला है, तो आप सभी लोग अपना सीक्वेंस नंबर भी सोच सकते हैं। अब एडिट करने के लिए सिंपल सा यहाँ पर आप देख सकते हो दे रखा है, सिंपल सा इसी पर आप क्लिक करेंगे तो फॉर्म एडिट करने के लिए ऑप्शन दे देगा। क्लिक करने के बाद आप लोगों के सामने कुछ इस प्रकार का आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर edit preference, preview and print and close, ठीक है। तो आप सभी को कुछ नहीं करना है। अगर आप एडिट करना चाहते हो तो एडिट प्रेफरेंस पर क्लिक कर देना है, ठीक है। उसके बाद जब आपका कंप्लीट हो जाए उसके बाद प्री प्रीव्यू एंड प्रिंट पर क्लिक कर लेना है, ठीक है। या फिर आप स-, आप सभी को क्लोज भी कर देना है, लेकिन आप सभी को प्रिंट निकलवाना नहीं है, बल्कि अपने फ़ोन में पीडीएफ में सेव रख के रखना है, ठीक है। तो प्रिंट निकलवाने की ज़रूरत नहीं है। चलिए मैं एडिट करके आपको दिखा देता हूँ। सिंपल सा एडिट प्रेफरेंस पे मैं क्लिक करूँगा।
जैसे ही दोस्तों आप सभी लोग एडिट प्रेफरेंस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर कॉलेज और कोर्स का ऑप्शन आ जाएगा। मान लिया आपको सिर्फ डीएमएलटी करना है, ठीक है, डीएमएलटी करना है तो आप कोर्स पर सिलेक्ट सेलेक्ट करना, ठीक है। यहाँ पर आप सभी कोर्स पर सेलेक्ट करना और यहाँ पर डीएमएलटी सर्च कर लेना, ठीक है। मतलब डीएमएलटी आप सर्च करेंगे, ठीक है, यहाँ पर डीएमएलटी मतलब डिप्लोमा इन लैब टेक्नीशियन, ठीक है, ये पूरा आपको सर्च करना होगा तभी आएगा, ठीक है। आप सर्च करेंगे, उसके बाद क्या है कि सर्च करने के बाद आपके पास सारे कॉलेज की डीएमएलटी की लिस्ट आ जाएगी, ठीक है। तो डीएमएलटी के जितने भी कोर्स कॉलेज होंगे वो सारे के सारे सेलेक्ट कर सकते हो। मान लिया आपको ओटी करना है तो यहाँ पर ओटी कोर्स सेलेक्ट करेंगे तो ओटी के सारे कॉलेज आ जाएंगे। मान लिया एनेस्थीसिया करना है तो एनेस्थीसिया के यहाँ पर सर्च करेंगे तो एनेस्थीसिया के सारे कोर्स आ जाएंगे। मान लिया एक्सरे करना है तो एक्सरे एक्सरे सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर कोर्स और कॉलेज दोनों आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग एडिट कर सकते हो। और प्रेफरेंस भी चेंज करना चाहते हो तो प्रेफरेंस भी चेंज कर सकते हो। नीचे आपको प्रेफरेंस चेंज करने का ऑप्शन मिलेगा। एडिट करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी और एडिट करने की यहाँ पर कोई लिमिट भी नहीं है, आप जितनी बार चाहते हैं उतनी बार एडिट कर सकते हैं, ठीक है। एडिट कर देने के बाद यहाँ पर आ जाना, यहाँ पर सिंपल सा ये टिक आपको देखने को मिलेगा, इसी पर कर देना और फिर सेव कर देना, ठीक है। चलिए मैं करके आपको दिखा देता हूँ। जैसे ही यहाँ पर आप करोगे उस तरीके से आ जाएगा, फिर ओके कर देना है। आप ओके कर देंगे तो कुछ इस प्रकार का आ जाएगा। तो यहाँ पर क्लोज का भी ऑप्शन दे रखा है, प्रीव्यू एंड प्रिंट का भी ऑप्शन दे रखा है। तो प्रीव्यू एंड प्रिंट करके आप लोग अपना जो है पीडीएफ में सेव कर लेना जितने, ठीक है। उसके बाद क्लोज यहाँ पर आप कर सकते हो। चलिए मैं क्लोज करके भी दिखा देता हूँ। जब दोस्तों आप सभी लोग क्लोज कर दोगे तो आपके सामने फिर उसी प्रकार का सीक्वेंस नंबर आ जाएगा, ठीक है। तो उसमें कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं, आप लोग क्लोज कर सकते हो। तो इस तरीके से आपने अगर एडिट करना चाहते हो, ठीक है, अगर आप एडिट करना चाहते हो, आपको लगता है कि आपने कम प्रेफरेंस भरा है या फिर प्रेफरेंस गलत भर दिया है, मैं आपको बता दूं आपने जो भी प्रेफरेंस भरा है, ठीक है, उसी प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग आपको कोर्स और कॉलेज मिलने वाला है। जितने आपने प्रेफरेंस भरा है उसी में से मिलेगा, कोई बाहर से आपको नहीं मिलेगा। इस वजह से आप सभी लोग ये चीज़ ध्यान रखना, ठीक है। तो अगर एडिट करना चाहते हो, बहुत सारे लोग पूछ रहे थे क्या हम अभी एडिट कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हो। और हाँ, किसी साइबर कैफ़े पे जाकर एडिट करने की ज़रूरत नहीं है, अपने फ़ोन से ही कर सकते हो। जैसे जैसे मैंने बताया है वैसे वैसे आप स्टेप फॉलो करेंगे तो अपने फ़ोन से ही आप सभी लोग एडिट कर सकते हो। किसी साइबर कैफ़े पर जाने की ज़रूरत नहीं है, सब कुछ अपने फ़ोन से कर सकते हो। तो फ़िलहाल इस वीडियो में इतना ही था दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।